हमाई स्कूल के स्टाप में है चालिश टीचर सर एकतालिस हमाई स्कूल के स्टाप में है एकतालिस टीचर हमने यहां बुलाया केवल चार लोगों को का है बता सकता कोई अब आपई बुलाय हो तो आपई जानो हम लोग का का पता नहीं पता तो चुप़े बैठो अरे पगले हुगा बिल्कुल सामने प्रिंस्पल बैठा है चिला रहा है कोई फरके नहीं है हस रहे और तुम हमाई सामने यार बोला ही ना करो तुम्हाई मुझसे आती बदवू हां बड़ी तेज रुमाल लगा के बैठा करो बता दिया हां तो हम कई रहते हमने यहां तुम लोगों को क बता रहें बता रहें का है मारे जार बैठो बच्चों की लगातार सिकायते आ रहीं आप लोग के खिलाप इसलिए बुलाया है अच्छा अच्छा नहीं एक सिकायत ये है कि टीचर क्लास में आते हैं सोते हैं अरे राम राम यहां आपकी बात की जा रही मिस्रा जी क्या बक नहीं मेरा मतलब क्या कही रहा है सर नहीं नहीं बक और नहीं सर हम जगते तो हैं क्लास में नहीं बिल्कुल जगते हैं जगते तो हैं यह हैं लेकिन जब घंटी बचती तब जगते हैं घंटी बजेगी तो दूसरी क्लास में जाएंगे वहां फिर सोएंगे औरे नहीं सर क्या नहीं यहीं सच है सही कही रहे हमारा पीरियड जो है इनके पीरियड के बाद आता है तो कभी कभी हमको भी जगाना पड़ता यह सोय रहीते कहिते चलो बैया जाओ घंची बज गई जाओ अब दूसरे पीरियड में दूसरी क्लास में सो जाके हिहां सहतो फीरा यख़काते यख़काते उठते वेखे More तो नहीं यही-फी यह तो तुम हस लिए यह तो बहुल लिए नहीं नहीं एक बार तो यह आँटे यह रहा रहा मोड़ता अभी में इंस चरना लगतारी जीना भगी होगी फिर तो हेहेहे हेहे हेहर्स कहा है हेह हेहर्स कहा है हेहर्स यह आइस कहा है यह टीट कहा है यह साब गलत बता आ रहा है आप इंगलिस के टीचर आपको इंगलिस नहीं आती बोडी पार्ट तक नहीं आते आपको आता क्या है आपको हसना और तुम पता चला है तुम केवल आगे वाली सीट के बच्चों को पढ़ाते हो नहीं तो सर अच्छा तो हम जूड बोल ला है मतलब यार हमको ये नहीं समझ में आता है कि सिर्फ आगे वाले बच्चों को पढ़ाने क्या मतलब मतलब बच्चे सिकायत कर रहा है पीछे वाले बच्चों से कोई मतलब नहीं सिर्फ आगे वाले बच्चों को पढ़ाते हैं और चले जाते हैं अरे इनकी हाइट कम है ना तो तो यह पीछे वाले बच्चों को दिखाई नहीं पड़ते हैं आगे ही आगे पढ़ाते हैं चले जाते हैं अरे यार कितनी हाई छोटी खड़े हो जब आप देखें कितनी हाई छोटी खड़े हैं तो है तुम खड़े हो मतलब तुम तब से खड़े हो हाँ वो जब बैठते हैं तो खोपड़ी मेज में लड़ती है देखो ऐसा है तुम सीट पे खड़े होके कुर्सी पे खड़े होके टेबल पे खड़े होके पढ़ाओ लेकिन सबको पढ़ाओ सर कर चुके हैं ये काम लेकिन सर बच्चे हसने लगते हैं फिर क्या ता रहएं 吃 नहीं ये क्या वी कुप इद पता रहें मतलब कोई आधमी अगर बांस बांधेगा तो खड़ा हो पएगा डिस्बाइलेंस होके खोपडिया नहीं फुरवा लेगा अजीब बेवकूफी वाली बाते कर रहें बेवकूफ हैं क्या कुछ ज़्याद़ ही बोल लें आप नहीं तो बेवकूफ को बेवकूफ नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे सग्यान नहीं नहीं कुछ ज्यादे ही बोले हैं क्या कर लेंगे बहुत कुछ कर लेंगे नहीं क्या कर लेंगे बहुत कुछ कर लेंगे नहीं नहीं क्या कर लेंगे बहुत कुछ कर लेंगे करके दिखाईए मैदान में आईए यहीं बताईए बैजाईए बैट जाईए नहीं तो मैदान में दोनों को भेद देंगे कुस्ती लड़ ले ना वहाँ पे जाके तिरे एक दूसरे खोपड़ी फोर के आना हमाई पास नहीं तो आप इनको समझाईए ना इनको क्या समझादे हम में लड़ा का तो तुम हो आपको इसलिए बुलाया गया था कल किसी के गार्जियन आये थे सही सलामात आये थे लंगडाते हुए गए है हमें पता चला मार पीठ हुई आप दोनों में मतलब हद हो गई ये हालक चल लए हमारे स्कूल की तुम चारों मकारों को नौकरी से निकाला जाएगा बताए दे रहें हर कतो Mais अगर शुधार नहीं हुआ तो नौकरी से निकाले जाओगे ठीक मागना सडक पे ये रबड है इस रबड है यहां किसी के पास रबड है रबड का क्या करना है तुमको बीगारना है क्या बिगारना है, हमाई जिंदकीत पहले बिगार चुके हो तुम, अब क्या बिगारना है अरे गल्ती दिख रहा है, वही सोच रहा है, बिगार ले चलो, कोई बात नहीं, थूख से बिगारे ले क्या, थूख? हाँ, थूख से बागल हो क्या बिफॉक्र थोख से बिगाराबाता है चीह।ं तो हुसमेधिकत क्या है। कोई दिक्कत नहीं। बागल हो बिलकुल। तो हमने तो आपके रजिस्टर में भी थूख से बिगारा है। कहां? कब.. आपके रजिस्टर में लिखा तब प्रिंसिपल का नाम लिखो हमने धोके में अपना नाम लिख दिया फिर थूख से मिटारा फिर आपका लिखा थूख से बिगारने में दिक्कत क्या है इतना गिनपण मेरे नाब के दीचे मेरे रजिस्टर में फुरी दुनिया बिगारती थूक से फूरी दूप से फूखसे पुरी दूप से फूखसे या लगता है सभी वो फूखसे लड़ी है चलो अगली बार नहीं बिगाडेंगे सर जी अगली बार नहीं पिगाड़ेंगे सर जी सर जी आख्या तो खुली है सर जी